कॉन्टिन्यूअस का मतलब ही क्या बताया है? फर्स्ट फॉर्म पे आईएनजी, यानी आईएनजी वाली वर्ब का नाम ही कॉन्टिन्यूअस है। आईएनजी वाली वर्ब का नाम ही कॉन्टिन्यूअस है, पर Tense का नाम क्या है? Present continuous. तो कॉन्टिन्यूअस का मतलब हो गया आईएनजी, और प्रेजेंट का क्या मतलब बताया था? First form. Present का क्या मतलब बताया था? First form. यानी कि इस Tense के नाम से ऐसा प्रतीत होता है Present Continuous. प्रेजेंट यानी फर्स्ट फॉर्म का नाम, कॉन्टिन्यूअस यानी आईएनजी का नाम। अब यहां पे हमें फर्स्ट फॉर्म दिखती क्यों नहीं है मैम? फिर स्कूल में हमें is M R क्यों पढ़ाते हैं? मैंने क्या बोला था? कारण बताऊंगी हर चीज का, रट्टा नहीं मरवाऊंगी स्ट्रक्चर, ध्यान मेरी तरफ रखना, कारण बताऊंगी, बड़ा मेहनत लगा रखा है मैंने सब्जेक्ट पे। आईएनजी कॉन्टिन्यूअस प्रेजेंट यानी फर्स्ट फॉर्म, तो मैम फिर स्कूल में is M R क्यों पढ़ाते हैं? Is M R इसलिए पढ़ाते हैं क्योंकि english में दो वर्ब एक साथ नहीं आती। english में दो मेन वर्ब कभी एक साथ नहीं आती। कभी किसी के मुंह से सुना है I go going there, I come coming here, I want wanting it, I read reading this. क्या बोलोगे? चाहे तो रीड लिख लो भाई, चाहे रीडिंग लिख लो, चाहे तो गो लिख लो भाई, चाहे तो गोइंग लिख लो। तो दो एक्शन एक साथ नहीं आते बेटा english में। तो इसीलिए फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी का हो गया जी झगड़ा। आईएनजी कह रही है मैं बैठूंगी, फर्स्ट फॉर्म कह रही है मैं बैठूंगी। और जब ऐसे झगड़ा होता है ना english में दो लोगों का, तो वो अपनी मम्मी को बुलाते हैं झगड़ा निपटाने के लिए। बी को मदर ऑफ ऑल वर्ब्स कहते हैं, बी को मदर ऑफ ऑल वर्ब्स कहते हैं। घर में दो बच्चों का झगड़ा होता है, मम्मी दादी आती हैं सुलझाने के लिए, पापा नहीं आएंगे ऑफिस से, हाँ झगड़ अभी आता हूं देखूंगा, ऐसा थोड़ी होगा। घर पे मदर हैं, सुलझा देंगी, बच्चों का ही तो झगड़ा है। तो ऐसे ही english में जब वर्ब झगड़ती हैं तो अपनी मम्मी के पास जाती हैं, और वर्ब की मम्मी कौन है? बी। वर्ब की मम्मी कौन है? बी। और बी की चार फॉर्म्स होती हैं, ध्यान मेरी तरफ रखिएगा, तरीका थोड़ा अलग है पर आज सीख गए इस तरीके से तो जीवन में कभी आपको Tense के स्ट्रक्चर रट्टा नहीं मारने पड़ेंगे। रट रहे होते हैं बच्चे, मैंने बहुत बार देखा है, present continuous is M R I N G, present continuous is M R I N G, is M R I N G, is M R I N G. रट क्यों रहे हो? Tense के नाम में ही सब कुछ छुपा है। प्रेजेंट के अंदर छुपा है फर्स्ट फॉर्म, कॉन्टिन्यूअस के अंदर छुपा है आईएनजी। पर दो वर्ब एक साथ आ नहीं सकती मैम, तो मम्मी के पास गए, मम्मी है बी, बी की कितनी फॉर्म है? चार फॉर्म। बी की फर्स्ट फॉर्म होती है बेटा is M R. <clears throat> बी की सेकंड फॉर्म होती है वॉज वर, बी की थर्ड फॉर्म होती है बीन, और बी की फोर्थ फॉर्म होती है being. First form is am are, second form was were, third form been और फोर्थ फॉर्म बीइंग। तो हमें चाहिए थी प्रेजेंट में फर्स्ट फॉर्म की जगह पे। प्रेजेंट का मतलब कौन सी फॉर्म? First form. झगड़ा हुआ तो मम्मी ने बोला मेरी रोटी खा लो, है ना। झगड़ा हुआ, मम्मी ने क्या बोला? मेरी रोटी खा लो, झगड़ो मत। तो बी ने अपनी फर्स्ट फॉर्म दे दी, इसलिए हमारा Tense का स्ट्रक्चर बन पाया is M R के साथ आईएनजी। ऐसे बने बेटा ये स्ट्रक्चर। इस तरीके से बनाने आ गए तो रट्टा तो खुद ब खुद छोड़ दोगे, मारने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी जिस दिन english से खेलना आ गया। <coughs> तो Present Continuous में is M R इसलिए है क्योंकि फर्स्ट फॉर्म चाहिए, कॉन्टिन्यूअस इसलिए है क्योंकि आईएनजी चाहिए। कॉन्टिन्यूअस का मतलब ही आईएनजी है, प्रेजेंट का मतलब ही फर्स्ट फॉर्म है। पर दो वर्ब एक साथ नहीं आ सकती, तो झगड़ा होते ही अपनी माताश्री के पास गए, माताश्री ने बोला मेरी वर्ब यूज कर लो भाई, झगड़ो मत। तो बी की फर्स्ट फॉर्म यहाँ चिपका दी गई is M R, और इस तरीके से स्ट्रक्चर तैयार हो गया is M R के साथ आईएनजी।